ऐसा कोई इंसिडेंट आपके लाइफ में बॉलीवुड या बड़े बिजनेसमैन में कि जिन्होंने अपना lucky number change किया हो या नाम चेंज किया हो और उनके जीवन में कुछ चमत्कार हुआ हो?
मैटर करते हैं। हम्म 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 हम्म। अ, बहुत सारे एग्जाम्पल्स है आप शायद अभी देख भी रहे होंगे सोशल मीडिया पे काफ़ी हाईलाइट है। हमारे ऋतिक रोशन जी हैं उन्होंने अपने नाम में एच ऐड किया है एच नंबर फाइव को दिखाता है।
हम्म। अच्छा।
हाँ, आयुष्मान खुराना है उन्होंने आयुष्मान में ए ऐड किया है ए ए वन नंबर को दिखाता है।
सो क्या हम अपने डेट ऑफ बर्थ से अपनी personality और फ्यूचर के बारे में जान सकते हैं?
बिल्कुल जान सकते हैं आप अपने personality के बारे में अपने career के बारे में बिल्कुल numerology इसी में ही आपको सपोर्ट करती है।
लक को मजबूत करने के लिए क्या ये नंबर का फेरबदल करके किया जा सकता है?
हम्म। <laughs> बिल्कुल किया जा सकता है जैसा भी बहुत ट्रेंडिंग है नेम numerology.
हम्म।
नेम numerology का अगर नेम numerology क्या है रेमेडी है।
हम्म।
ये एक साइंस है रेमेडी है मतलब आपके लाइफ को बैलेंस करने का।
सबसे लकीएस्ट नंबर किसको बोला जाता है?
फ्रेंकली बताऊँ तो मैं दो नंबर ऐसे हैं जिनको मैं बहुत मानता हूँ। एक नंबर है फाइव नंबर जैसे अभी मैंने बोला।
अच्छा।
यस बहुत लोग हैं। देखिए वैसे तो चार नंबर है
नहीं, फाइव Mulank हो या Bhagyank हो?
कोई भी हो सकता है।
मुल
Mulank या Bhagyank कोई आपके आपके लाइफ में अगर पाँच नंबर आ गया तो सब समझ लीजिए आप बहुत लकी नंबर बहुत लकी पर्सन है।
हाँ। ओके, सबसे परेशान नंबर?
देखो परेशान नहीं कह सकते बट फोर एंड एट दो ऐसे नंबर से जो थोड़ा सा स्ट्रगल देते हैं। लाइफ में चीज़ों को डिसबैलेंस करते हैं डिसअपॉइंटमेंट भी बहुत देते हैं।
स्ट्रगल देते हैं। हम्म।
आप जितना हार्ड वर्क करते हैं ना उतना रिजल्ट्स नहीं देते। बट यस जब ये देते हैं ना तो छप्पड़ फाड़ के देते हैं। अगर आपका नेम आपके एंटी नंबर पे चला गया कितने भी अच्छे नंबर हो लाइफ में आपकी चैलेंज रहेगा आपके सेंट हो।
चाहे वो दोस्त हो, चाहे वो पार्टनर हो, चाहे कुछ भी हो,
एनीवन एनीवन यूनिवर्स आपको आके बोलेगा नहीं कि ये करना है वो आपको सिग्नल एंजल नंबर के फॉर्म में देता है।
इंडिकेट कर रहा है वो numbers के फॉर्म में।
यस जिन्होंने पिछले जन्म में अपने टाइम को अच्छे से यूज़ नहीं किया मिस यूज़ किया उनको तेरह नंबर।
अच्छा।
इस जन्म में उनके पास इतना टाइम ही नहीं रहेगा इतना काम करवाएँगे।
बाप रे।
हाँ।
नमस्ते, welcome to our new podcast. आज हम बात करेंगे कुछ अद्भुत। आज हम बात करेंगे नंबरों के बारे में। जी हाँ, वही नंबर जो हमें अक्सर दिखाई देते हैं। हो सकता है कुछ पर्टिकुलर नंबर आपके जीवन में बार बार आते होंगे, उसका एक उद्देश्य है, उसका एक रीज़न है, यूं ही नहीं आता। आज यही सब सवाल हम अपने गेस्ट से पूछने वाले हैं। आपके mobile number से भी आपका तकदीर कनेक्ट है, आपका lucky number भी होता है। और हाँ, इस podcast में ये भी कवर करेंगे कि अगर आपका डेट ऑफ बर्थ आपको पता नहीं है तो कैसे आप पता कर सकते हैं और अपने भविष्य के बारे में जान सकते हैं। आज का podcast numbers के बारे में यानी numerology के बारे में। सो, हमारे साथ है पांडे सर और बात करेंगे उनसे ढेर सारी numbers को लेके। नमस्कार सर, कैसे हैं आप?
नमस्ते thank you so much इस podcast में इनवाइट करने के लिए चंदन जी। बहुत अच्छा हूँ आप कैसे हैं?
बिल्कुल सर, अच्छा हूँ। बहुत सारे सवाल आज आ, मेरे अपने भी हैं और मैंने कलेक्ट भी किए जब आपके साथ podcast करना था।
राइट
सर, numerology बेसिकली क्या होता है और ये ज़िंदगी में क्या असर डालता है? क्योंकि हम लोग हमेशा टीवी पे देखते हैं कि धोनी के पीछे सिक्स लिखा होता है या उनके गाड़ी का नंबर ये होता है, कोई स्पेशली mobile number डिमांड करता है, लेकिन ये बड़े लोग करते हैं। तो इसका असर क्या है?
राइट।
numerology है क्या और कैसे काम करता है?
बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए numerology की अगर हम बात करें तो इसकी हम एक एक लाइन में बोलते हैं साइंस ऑफ numbers, जिसमें हम numbers के बारे में जानते हैं।
ओके।
और आज के टाइम पे हर इंसान किसी ना किसी डेट को जन्म हुआ है, वो डेट भी एक numbers हैं।
हम्म। हाँ। हाँ।
आपका नाम है, उसमें भी अल्फ़ाबेट्स है, वो अल्फ़ाबेट्स में भी एक नंबर है, क्योंकि हर अल्फ़ाबेट्स भी नंबर को दिखाता है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
अगर मैं numerology की ए वन लाइन में बोलूँ तो ये इंसान की personality को और उसके लाइफ पाथ नंबर को दिखाने की कोशिश करता है पूरा numerology.
ओके, सो नाम से भी नंबर है।
बिल्कुल।
जैसे मान लीजिए मेरा नाम चंदन है तो इसका भी कोई एक नंबर है।
जी। बिल्कुल।
और हाँ।
अगर मैं बात करूँ, देखिए numerology में numerology में फाइव चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं।
ठीक है।
पहला है numerology में numbers, सेकंड है अल्फ़ाबेट्स।
हम्म। ओके।
इन अल्फ़ाबेट्स के भी numbers होते हैं, उसका एक साउंड होता है और शेप होता है।
हाँ।
आपने एक नंबर देखा होगा वन, वन का एक शेप अलग होगा, साउंड अलग है।
हाँ। राइट।
ऐसे ही दो नंबर है, दो नंबर का शेप अलग है, साउंड अलग है, राइट।
हाँ। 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 हाँ।
थ्री numbers हैं, थ्री numbers का भी सेम साउंड अलग है, शेप अलग है। इसी तरह अगर हम वन टू नाइन तक देखें, हर नंबर का एक शेप है और एक साउंड है। तो इनकी भी एक वाइब्रेशंस और एनर्जी है जो हमारी लाइफ पे इम्पैक्ट करती है। यही हमारी numerology है,
अच्छा, मतलब हर नंबर का एक अपना उद्देश्य है।
राइट।
अच्छा, जो लोग नहीं जानते हैं वो numerology और एस्ट्रोलॉजी में बड़ा कंफ्यूज होते हैं, तो दोनों में क्या अंतर है, पहले ये आप बताएं।
हम्म हम्म। देखिए वैदिक वैदिक जो एस्ट्रोलॉजी है numerology में सिर्फ एक ही डिफरेंस है। हम जब numerology की बात करते हैं तो हम सिर्फ numbers की बात करते हैं, सिर्फ हम डेट ऑफ बर्थ से आपको प्रिडिक्ट करते हैं आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं, जो चैलेंजेज हैं।
ओके। हाँ।
बट अगर हम वैदिक एस्ट्रोलॉजी की बात करें तो उसमें आपने देखा होगा नेम आता है, सॉरी आपका डेट ऑफ बर्थ आता है, आपकी टाइमिंग देखी जाती है, प्लस आपका प्लेस देखा जाता है किस जगह आपका जन्म हुआ है।
हाँ। ओके।
इन तीनों को लेते हुए फिर हम आपका वैदिक के थ्रू आपकी कुंडली बनाते हैं, क्योंकि उसमें हमारी राशियाँ होती हैं, बारह राशियाँ आपने सुनी होंगी, राइट।
हम्म। अच्छा। हम्म।
उनका इम्पैक्ट होता है, हमारे बारह हाउस होते हैं, किस हाउस में कौन सी राशि है, तो इन चीज़ों को देखते हुए हम कुंडली बनाते हैं एज पर वैदिक। बट numerology बहुत आसान है, इसको हर कोई बहुत आसानी से सीख सकता है, क्योंकि यहाँ सिर्फ numbers की बात है। हर नंबर की अपनी एक एनर्जी है, एक वाइब्रेशंस है और एक फ्रिक्वेंसी है। वन से लेके नाइन नंबर है और हर नंबर की अपनी एक एनर्जी है और हर नंबर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आपके लाइफ में कहते हैं ना कि कुछ लोग कहते हैं कि हमारे लाइफ में एट नंबर है, अच्छा नहीं है, ऐसा नहीं है। हर नंबर की अपनी एक एनर्जी है, एक वाइब्रेशंस है, वन टू नाइन तक।
ओके, सो क्या हम अपने डेट ऑफ बर्थ से अपनी personality और फ्यूचर के बारे में जान सकते हैं?
बिल्कुल जान सकते हैं आप अपने personality के बारे में, अपने career के बारे में। बिल्कुल numerology इसी में ही आपको सपोर्ट करती है। मैं एग्जांपल लेके देखता हूँ, जैसे आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे आज के टाइम में ट्रेनिंग है Mulank एंड Bhagyank।
हम्म।
अगर मैं बात करूँ Mulank की, तो जो आपकी डेट है, मतलब जिस दिन आपका जन्म हुआ है, जिस डेट को मैं एग्जाम्पल से समझाना चाहूँगा। मान लीजिए एक पर्सन है जिसका जन्म पाँच जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुआ है, तो जो पाँच तारीख है, डेट है, ये उसका Mulank है, मतलब उसकी personality है।
हम्म।
वो बंदा कैसा होगा, उसका बिहेवियर कैसा होगा, उसकी लाइफ कैसी जाएगी, वो कैसा सोचता होगा, ये फाइव नंबर है।
हम्म।
बट मैंने बोला फाइव पाँच जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे, एग्जाम्पल फिर से एक डेट लेते हैं, पाँच जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे।
हम्म हम्म।
अब हम क्या करेंगे, हमको निकालना है भाग्यांक। भाग्यांक मतलब लाइफ पाथ नंबर, कि उसका लाइफ कैसे जाने वाली है। तो इसमें पाँच रहेंगे, जनवरी है तो जनवरी भी हर मंथ भी एक नंबर को दिखाता है। जनवरी वन नंबर को रिप्रेजेंट करता है, तो हम उसमें फाइव प्लस वन करेंगे।
हम्म हम्म हम्म। हम्म वन।
फिर उन्नीस सौ पंचानवे जो ईयर है, जो चार डिजिट है, one plus nine plus nine plus five, आप इनको टोटल कर लीजिए। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, फाइव प्लस वन आपका जो मंथ है, प्लस आपका जो ईयर है one plus nine plus nine plus five, इनको जब आप टोटल करेंगे तो ये टू डिजिट में आएगा, वो कोई भी डिजिट हो सकती है।
हम्म। अच्छा।
यस, वो उसको हम बोलते हैं destiny compound number.
Okay. Okay.
उसकी भी एक फ्रिक्वेंसी है, उसकी भी बहुत इंपॉर्टेंस होती है। अगर वो टू डिजिट आ रहा है, उस डिजिट को हम सिंगल डिजिट में कन्वर्ट कर देंगे।
Okay.
हो सकता है वो थ्री हो, हो सकता है वो फाइव हो, वो कैलकुलेशन करने से, जस्ट एन एग्जाम्पल।
Okay. समझ गया।
वो जो नंबर आएगा वो आपके लाइफ पाथ नंबर को दिखाता है।
हाँ।
मीन्स आपके लाइफ में आपका career, आपका प्रोफेशन, आपके लाइफ में जो इवेंट्स होने वाले हैं उनको इंडिकेट करता है आपका लाइफ पाथ नंबर। इस तरीके से हम Mulank और Bhagyank को रिप्रेजेंट करते हैं।
तो क्या वो जो नंबर होता है वो lucky number होता है?
हम लकी नहीं कह सकते, बट यस उनकी इंपॉर्टेंस आपके लाइफ में होती है बहुत ज़्यादा।
अच्छा।
क्योंकि मैं ऐसा समझाता हूँ, जैसे एक बॉडी है, जैसे हमारी बॉडी है, अगर हम बात करें अपने हेड की, तो जो हमारा हेड है ना, ये हमारा भाग्यांक और Mulank है। और ये जो पूरी बॉडी है ये हमारी एक ग्रिड होती है। अगर हम बात करें numerology में, एक लोसू ग्रिड होती है। लोसू ग्रिड में numbers के नाइन हाउसेज होते हैं, नाइन ब्लॉक्स होते हैं, उसमें हम हर नंबर का अपना एक प्लेस होता है, वो होती है बॉडी, पूरी बॉडी।
हम्म। ओके। हम्म हम्म।
बट हम बात करें Mulank और Bhagyank, ये आपके हेड को रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब आपकी लाइफ कैसे जाएगी, आपकी जर्नी कैसे रहेगी, ये उसको इंडिकेट करता है आपका Mulank और Bhagyank।
ओके। ठीक है। ओके। सो जब नंबर की बात कर रहे हैं, डेट ऑफ बर्थ से आपने नंबर निकाला, क्या mobile number भी, क्योंकि mobile number तो ये टेलीकॉम वाले देते हैं, तो क्या वो भी हमारे destiny या career से कनेक्ट होता है?
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल होता है। जैसे अभी मैंने बताया, जैसे Mulank और Bhagyank, इनसे हम निकालते हैं lucky number.
हाँ।
जैसे वन नंबर है, एग्जांपल लेते हैं, वन नंबर है, वन का जो lucky number है, मतलब बेस्ट फ्रेंड नंबर है, वह है one two three five and six.
ओके। हाँ। ठीक है।
ये क्या है सर?
ये उसके lucky number, मतलब उसके बेस्ट फ्रेंड है।
वन के।
हर नंबर का बेस्ट फ्रेंड होता है।
ओके।
वन नंबर दिखाता है सूर्य को।
अच्छा।
अब मैं ऐसा समझा, समझाता हूँ मैं आपको। वन सूर्य है तो सूर्य का फ्रेंड कौन हो सकता है?
हाँ।
जैसे दो नंबर है, चंद्रमा रानी क्वीन है, वो फ्रेंड होगी।
हम्म।
तीन नंबर है गुरु, राजा का फ्रेंड गुरु भी हो सकता है।
हम्म।
फाइव नंबर है बुध का, बुध को हम प्रिंस बोलते हैं, राजकुमार, तो वो भी, उसको भी भाई वो पुत्र है, उसको भी प्यार करेगा।
हम्म। ओके। हम्म हम्म हम्म।
क्लियर है? सिक्स नंबर है शुक्र का, लग्जरी का, तो राजा है, उसको लग्जरी तो चाहिए।
हम्म।
और लास्ट है नाइन नंबर, सेनापति, कमांडर। एक राज्य को राजा के बाद जो मेन हैंडल करता है वो आपका सेनापति होता है। तो ये इसके बेस्ट फ्रेंड माने जाते हैं।
ओके। हम्म।
अगर मैं बात करूं एनिमी नंबर का, कि वन का जो एनिमी नंबर है वो है आठ, सैटर्न, क्योंकि कहीं ना कहीं देखा जाए तो उन्हीं के पुत्र हैं, बट उनको सूर्य पसंद नहीं करते।
अच्छा।
इसीलिए आपने देखा होगा सूर्य में और शनि में अगर आप प्लेनेट बहुत डिफरेंस दूर है, और, और उसको शनि बहुत धीरे धीरे चलता है, स्लो, सबसे स्लो प्लेनेट उसको बोला जाता है। तो ये हो गया उसके एनिमी नंबर। यहाँ से हम निकालते हैं उसका बेस्ट फ्रेंड और एनिमी नंबर। क्लियर है? अब मैं बात करता हूँ, मान लो आपका भाग्यांक नाइन आ गया।
हम्म।
अभी मैं बात करता Mulank की, एक आ गया, भाग्यांक नाइन आ गया। अब नाइन के भी बेस्ट फ्रेंड और एनिमी होंगे।
भाग्यांक कैसे निकालें आपने, Mulank कैसे निकालें?
Mulank just your date of date, जिस दिन आपका जन्म हुआ।
जैसे मान लो मेरा तेईस को जन्म हुआ,
हाँ, तो अगर आपका तेईस को जन्म हुआ है तो two plus three equal to five, इसका मतलब आपका फाइव Mulank है।
five. अच्छा, फाइव Mulank है, तो ये मेरा lucky number भी हो सकता है, इस नंबर से मेरा कनेक्शन है।
जी हाँ, बिल्कुल है, क्योंकि इसी को आप पूरे लाइफ रूल करने वाले हैं, ये आपकी personality को दिखा रहा है।
अच्छा। अच्छा।
फाइव नंबर वाले बहुत एडवेंचरस होते हैं, एक बिजनेसमैन का नंबर होता है, इसको हम बोलते हैं बिजनेसमैन नंबर।
अच्छा। ओके। अच्छा, पाँच नंबर जो होता है, ठीक है।
फाइव नंबर है, फाइव नंबर बैलेंसिंग का नंबर है।
ठीक है।
अगर आप लोसू ग्रिड देखेंगे तो उसमें आपको दिखेगा फाइव नंबर बिल्कुल सेंटर में होता है, जो सारे नंबर को बैलेंस करने की कोशिश करता है।
ओके।
यस,
और सात नंबर वन और सिक्स, मतलब सोलह किसी डेट ऑफ बर्थ है,
अगर सोलह है तो वन प्लस सिक्स टोटल आ जाएगा सेवन नंबर।
सेवन। हाँ।
सेवन दिखाता है स्पिरिचुअलिटी को, अकल्ट्स को, मतलब ऐसे पर्सन बहुत स्पिरिचुअल होते हैं।
अच्छा।
बट सोलह किससे आ रहा है, सॉरी सेवन किससे आ रहा है, सिक्सटीन से, वन एंड सिक्स, तो उसके लाइफ में वन और सिक्स की भी फ्रिक्वेंसी रहेगी।
हम्म।
मतलब ऐसा बंदा हो सकता है एटीट्यूड अच्छा हो, लीडरशिप क्वालिटी भी अच्छा हो, उसको घूमना फिरना, लग्जरी नंबर भी पस, लग्जरी चीज़ें पसंद हो, क्योंकि सिक्स भी उसके लाइफ में है। फैमिली, फैमिली ओरिएंटेड हो सकता है, बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल भी हो सकता है, क्योंकि सेवन भी आ रहा है।
हम्म।
तो वन, सिक्स और सेवन तीनों की फ्रीक्वेंसी उसके लाइफ में रहेगी।
ओके।
यस।
सो अब इसके जो एनिमी नंबर हैं उससे क्या उसका नहीं पटेगा?
हम्म,
मान लो घर ले रहे हैं, कोई घर ले रहे हैं, वो गाड़ी ले रहे हैं, तो क्या वहाँ भी Mulank और भाग्यांक निकलता है?
हाँ जी जी, बिल्कुल, देखिए मैं ऐसे बताने को ओके,
जैसे फ्लैट है मेरा बाईस जीरो चौदह, तो इसका कैसे निकालेंगे?
अब मैं ऐसे समझाता हूँ। देखिए मैंने क्या बोला, देखिए आपके लाइफ में दो चीज़ें ही इंपॉर्टेंट है, एक है Mulank और एक Bhagyank.
हम्म हम्म
इन्हीं दोनों को देखते हुए ही हम लाइफ में डिसीजन लेते हैं, चाहे आपको मैरिज करना हो जिस लड़की से, चाहे आपको घर लेना हो, आपको गाड़ी लेनी हो, आपको mobile number लेना हो।
हम्म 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 हम्म
हम क्या करते हैं, जैसे भाग्यांक और Mulank दो चीज़ों की बात की, Mulank का जैसे बेस्ट फ्रेंड नंबर होगा और एनिमी नंबर होगा, वैसे भाग्यांक का भी एक फ्रेंड नंबर होगा और एनिमी नंबर होगा।
हम्म हम्म एनिमी नंबर होगा।
हम इनके कॉमन नंबर्स का जो इनका बेस्ट फ्रेंड है कॉमन नंबर निकाल लेते हैं, वही आपका lucky number होगा।
अच्छा, भाग्यांक आप करें टोटल का जो होके एक नंबर निकलता है वो भाग्यांक है, यानी आपका डेट, मंथ और ईयर टोटल करके।
हाँ। हाँ, भाग्यांक, हम्म, मंथ एंड ईयर, इसको टोटल कर लो, इसमें टू डिजिट आएगा, उसको फिर convert into single digit,
हाँ, मतलब अगर मान लो पच्चीस आ रहा है तो
five plus two seven या टू प्लस फाइव सेवन, वो आपका भाग्यांक है।
समझ गया, जो भी है वो भाग्यांक है।
हाँ,
और अगर मान लीजिए कभी किसी का दो सेम निकल जाए,
मतलब सेवन सेवन हो जाए।
हाँ मतलब Mulank भी सेवन और भाग्यांक भी सेवन, वो किस टाइप के लोग होते हैं?
हाँ, बहुत लोगों का होता है बिल्कुल, वो स्पिरिचुअल बहुत ज़्यादा रहेंगे। ऐसा बोला जाता है, हम लोग जो देखते हैं अपनी कुंडलियाँ काफ़ी लोगों की, इनको रिलेशनशिप इश्यूज हो सकते हैं, लाइफ में डिसअपॉइंटमेंट थोड़ा ज़्यादा देखी जाती है, क्योंकि इनकी एक्चुअली क्या होता है ना, बहुत बाई हार्ट बहुत अच्छे होते हैं, इन्हें हमेशा सपोर्ट की नीड होती है।
हम्म,
सेवन नंबर केतु को दिखाता है, केतु क्या है, बॉडी है, हेड है ही नहीं। जब हेड नहीं है तो आपको किसी ना किसी को तो सपोर्ट चाहिए होगा ना, जो आपको हेल्प करे आगे देखने में।
अच्छा,
तो ऐसे लोग दिल के बहुत साफ होते हैं, स्पिरिचुअल होते हैं, बहुत विजनरी होते हैं ऐसे लोग।
हम्म हम्म,
अगर इनके लाइफ में कोई अच्छा मेंटर आ जाए, इनको कोई डायरेक्शन देने वाला मिल जाए, तो ये लाइफ में बहुत अच्छा करते हैं।
ओके।
सात नंबर वाले।
सो सात का दोस्त कौन है?
आप देखिए सा हाँ, आ, देखो सच से बताओ तो दो ऐसे नंबर हैं जिनका कोई एनिमी नहीं है, फाइव नंबर और सेवन नंबर।
अगर सात को शादी करना हो तो किससे करे? हाँ, अच्छा, क्या बात है।
यस, बट अगर फ्रेंड की बात करें, बहुत अच्छे सेवन नंबर के लिए one number, six number, four number and five number मैं ज़्यादा रिकमेंड करता हूँ। एक एग्जांपल और लेके समझाना चाहूँगा, फोर नंबर राहु है, राहु क्या हेड है, आप समझिएगा, और सेवन क्या है, बॉडी है।
हम्म
और जब हेड और बॉडी को मिला दो तो क्या बन जाएगा, एक पर्सन बन जाएगा। तो फोर और सेवन का कॉम्बिनेशन सबसे बेस्ट माना जाता है।
हम्म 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 फोर और सेवन का।
यस, क्योंकि एक्चुअली होता क्या था, आपकी जर्नी थी जैसे वो आपने सुना होगा, जब आ, क्या कहते हैं वो अमृत का पीने का हुआ था, तो एक उन्होंने अपना क्या कहते हैं राक्षस थे ये, इन्होंने अपना फेस बदल के, मतलब अपने वेशभूषा को बदल के ये देवता बन गए थे और ये अमृत पीने चले गए थे।
हम्म हम्म हम्म
तो विष्णु जी पिला रहे थे उनको, वो अमृत पिला रहे थे सारे देवताओं को।
हम्म
तो उनको पता चल गया कि ये राक्षस है और इसने अपना फेस बदल के देवता बन के ये पीने आया है।
हम्म हम्म
तो उन्होंने अपने सुदर्शन चक्र से उनका गर्दन काटा।
हम्म गला काट दिया, हाँ हाँ।
जब गर्दन काटा तो जो हेड पोर्शन था वो राहु हो गया और जो बॉडी थी वो केतु हो गई।
हम्म हम्म क्या बात है।
इसीलिए बोला जाता है ना, जो सूर्य ग्रहण है वो राहु लगाता है, इतनी एनर्जी है सूर्य और राहु में। और जो चंद्र ग्रहण है वो आपका केतु का रोल है। इस तरीके से हम देखते हैं इसको।
अच्छा, आ, आपके आ, दुनिया में numerology में सबसे लकीएस्ट नंबर किसको बोला जाता है?
फ्रेंकली बताऊँ तो मैं दो नंबर ऐसे हैं जिनको मैं बहुत मानता हूँ। एक नंबर है फाइव नंबर, जैसे अभी मैंने बोला।
अच्छा।
यस, बहुत लोग हैं। देखिए वैसे तो चार नंबर है,
नहीं, फाइव Mulank हो या Bhagyank हो?
कोई भी हो सकता है, Mulank या Bhagyank कोई आपके आपके लाइफ में अगर पाँच नंबर आ गया तो सब समझ लीजिए आप बहुत लकी नंबर, बहुत लकी पर्सन है, बहुत अच्छा नंबर माना जाता है फाइव नंबर।
मुल हाँ। ओके, ठीक है। ठीक है।
फाइव नंबर मैंने बोला बिजनेस का नंबर है, बैलेंसिंग का नंबर है।
ठीक है, ठीक है।
आप चाहे देखिए लाइफ में चार चीज़ें इंपॉर्टेंट है।
क्योंकि मेरा फाइव है।
देखिए लाइफ में चार चीज़ें इंपॉर्टेंट है, H R C M, health, relationship, money and आपका career, चार ही चीज़ें इंपॉर्टेंट है।
हाँ। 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 हम्म हम्म।
और इन चीज़ों में बोलते हैं जो फाइव नंबर होता है उन चारों को बैलेंस करने की कोशिश करता है।
हम्म।
बट यस, ऐसा नहीं मैंने बोला सारे नंबर इंपॉर्टेंट है, but five number centre of the Lo Shu grid है, वो सेंटर में आता है, तो हर नंबर को बैलेंस करने की कोशिश करता है।
क्या बात है। ठीक है।
अगर मैं बात करूँ तो चार ऐसे नंबर है जिसको मैं बहुत ज़्यादा मानता हूँ, one number, three number, five number और सिक्स नंबर।
हम्म।
ये चार ऐसे नंबर है जिसको मैं पर्सनली जो मैंने एक्सपीरियंस लिया है या जिसको मैंने फील किया है, ये सबसे अच्छे नंबर माने जाते हैं। बट ये नहीं कि सारे नंबर ख़राब हैं, उसके लिए आपके आपके लोसू ग्रिड को भी देखा जाता है। लोसू ग्रिड में आपके नंबर किस जगह कौन सा नंबर प्लेस है, उसके अकॉर्डिंग भी हम चीज़ों को बताते हैं।
ओके, सबसे परेशान नंबर?
देखो परेशान नहीं कह सकते, बट फोर एंड एट दो ऐसे नंबर से जो थोड़ा सा स्ट्रगल देते हैं लाइफ में, चीज़ों को डिसबैलेंस करते हैं, डिसअपॉइंटमेंट भी बहुत देते हैं।
स्ट्रगल देते हैं। हम्म।
आप जितना हार्ड वर्क करते हैं ना उतना रिजल्ट्स नहीं देते, बट यस जब ये देते हैं ना तो छप्पड़ फाड़ के देते हैं, कोई रोक नहीं सकता।
समझ गया, मतलब ट्रैक। अच्छा, mobile number से कैसे आप निकालते हैं किसी के?
ओके, देखिए mobile number के लिए मैंने बोला ना कि Mulank और Bhagyank को ही हम यूज करते हैं। हमने Mulank निकाल लिया उस पर, मतलब एक पर्सन आया मेरे पास एग्जाम्पल, उसका मुझे डेट ऑफ बर्थ पता है, अब वो मुझसे कहता है सर मुझे एक लकी mobile number चाहिए, ठीक है।
हम्म। अच्छा। हाँ।
हम क्या करते हैं उसका एक Mulank निकालते हैं, उसका Bhagyank निकाल देते हैं डेट ऑफ बर्थ से।
हम्म।
फिर मैंने इन्हीं दोनों नंबर, इन्हीं Mulank और Bhagyank से हम उनका lucky number निकालते हैं, और lucky number निकालने के बाद हम उनका लोसू ग्रिड बनाते हैं।
ओके। हाँ। ठीक है।
अगर वो नंबर उनके ग्रिड में मिसिंग है, समझिएगा उनके ग्रिड में वो नंबर मिसिंग है, जस्ट एन एग्जांपल उसका lucky number आ गया थ्री एंड फाइव और उसके ग्रिड में थ्री एंड फाइव मिसिंग है और उसका lucky number है वो, तो हम उससे पूछते हैं कि आपको लाइफ में क्या चाहिए।
हाँ। हाँ।
मान लो वो कहता है जी मुझे बिजनेस करना है, मुझे लाइफ में नेम फेम चाहिए, मुझे अपने लाइफ में नेक्स्ट लेवल पे ले जाना है, तो हम पूरी कोशिश करते हैं उसको फाइव नंबर देने की मोबाइल मोबाइल numerology में, ठीक है। बट अगर वो एजुकेशन इंडस्ट्री में है, वो ट्रेनर है, कोचिंग है, मेन इंडस्ट्री में है, तो हम कोशिश करते हैं उसको थ्री नंबर देने की, क्योंकि थ्री नंबर दिखाता है गुरु को, एजुकेशन को। तो हम सामने वाले क्लाइंट्स की या जो पर्सन है उसकी नीड्स को समझ के वो नंबर देने की कोशिश करते हैं।
ओके, ठीक है। करते ओके, समझ गया। सो mobile number मान लो किसी का है और बहुत पुराना नंबर है और उसको उसी में अपना lucky number फिट करना है या उसी को बनाना है, तो क्या ये भी पॉसिबिलिटीज़ हैं?
हम्म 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 हम्म।
फ्रेंकली तो देखिए पॉसिबिलिटी क्योंकि जो नंबर फिक्स है उसको तो हम चेंज नहीं कर सकते।
ओके।
तो अब आप मान लीजिए कोई नंबर टेन डिजिट के नंबर्स होते हैं, अब उनको टोटल करने के बाद बहुत ध्यान से समझिएगा, उसका नंबर आ जाता है फोर और उसका Mulank है दो और भाग्यांक है चार।
हाँ।
क्लियर है? उसका नंबर आ रहा है फोर, उसका Mulank है दो, भाग्यांक है चार, और दो नंबर का जो चार नंबर है वो एनिमी नंबर है। दो नंबर का चार नंबर वो एनिमी नंबर है और वो चार नंबर यूज कर रहा है, तो क्या रिजल्ट आएगा उसको?
हाँ। ओके।
स्ट्रगल, चीज़ें डिले होना, हेल्थ इशूज़, रिलेशनशिप इशूज़। तो हमारी पूरी पूरी कोशिश रहेगी कि उसको हम उसका lucky number पे दें या उसको जो नीड है। अब दो का बेस्ट फ्रेंड कौन है? One number, three number, five number. तो इसका मतलब हम उसके mobile number को इन्हीं नंबर पे देने की कोशिश करते हैं।
ओके, मतलब बहुत सब कुछ ही मैटर करता है।
यस यस।
सो मान लीजिए कोई lucky number है, वो बदल सकता है क्या, और है तो कैसे?
हम्म। देखिए lucky number तो मेरे ख्याल से कोई बदलना नहीं चाहेगा, क्योंकि हर इंसान अपने लाइफ में सक्सेस चाहता है, ग्रोथ चाहता है।
अच्छा।
अगर उसके लाइफ में lucky number है तो उसको रूल करेगा ही करेगा, बदलने की कोशिश क्यों करेगा?
हम्म। हम्म।
बट यस, हम कुछ नंबर और उसको दे सकते हैं जो उसके लाइफ को बैलेंस करने की और कोशिश करें। मान लीजिए किसी के पर्सन में थ्री नंबर, फोर, थ्री नंबर भी है, फाइव नंबर भी है, और उसका जो lucky number है वो थ्री फाइव वन तीनों है, और उसके लाइफ में थ्री और फाइव है, वन नहीं है, तो हम उसको वन देने की कोशिश करते हैं कि आपके लाइफ में जो तीनों आपके lucky number है वो आपके लाइफ में आए।
हम्म। हम्म। तो आप ये आ, अभी कह रहे थे कि आप सब कुछ डेट ऑफ बर्थ से निकाल रहे हैं, Mulank और भाग्यांक।
राइट। जी।
अब मेरी मम्मी है, उनको पता ही नहीं है कि कब पैदा हुई थी वो, जो पुराने लोग हैं, तो उनका तो Mulank भाग्यांक नहीं नहीं निकल पाएगा या निकल पाएगा सर?
हम्म। हाँ। राइट। राइट। नहीं देखिए, अगर डेट ऑफ बर्थ नहीं है तो Mulank भाग्यांक तो सिंपल सी बात है।
तो उनके लिए क्या है सॉल्यूशन?
उसका मैंने अभी आपको एक, एक बेस्ट एग्जांपल दिया था फाइव और सेवन नंबर। जैसे अगर वो लाइफ ना स्पिरिचुअल, देखिए एक एज होती है, अगर वो स्पिरिचुअलिटी में जाना चाहते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, उनके नेम होगा, उनका एक नाम होगा, उस नाम से वेरीफाई कर सकते हैं कि क्या वो नाम जिस नाम पे मान लो उनका टोटल नेम क्या आया थ्री नंबर, तो हम वो बैलेंस करेगा, वो उनको सपोर्ट करेगा ही करेगा, क्योंकि फाइव नंबर और सेवन ऐसे नंबर है जो किसी के इनमी नहीं है, तो हम उनको पूरी कोशिश करेंगे फाइव या सेवन नंबर देने की।
हम्म। हम्म।
बट अगर कोई बंदा आया, यंग है, बिजनेस करना चाहता है, लाइफ में ग्रोथ चाहता है, तो हम पूरी कोशिश करेंगे उसको फाइव नंबर देने की।
समझ गया। ओके, सो ये है कि उसका भी एक सॉल्यूशन है और उसको भी हम दे सकते हैं, ठीक है।
जी। हाँ। बिल्कुल। यही तो numerology का इम्पैक्ट है कि आप इंसान को अगर डेट ऑफ बर्थ नहीं पता है तो भी आप उसकी हेल्प कर सकते हैं numerology से।
आ, सो हाँ, सो इसीलिए क्या कि जो बड़े लोग हैं, क्योंकि अभी तक क्या होता है कि बॉलीवुड स्टार हैं या बड़े बिजनेसमैन हैं, वो कार का नंबर भी बहुत सोच समझ के रखते हैं, mobile number भी मतलब जोड़ घटाना करके लेते हैं।
हाँ। राइट। जी। हम्म हम्म हम्म।
आ, बच्चे का जो नाम भी रखते हैं वो भी पूछ के रखते हैं, यानी ये चीज़ें numbers मैटर करते हैं।
राइट राइट बिल्कुल सर, बहुत मैटर करते हैं।
ऐसा कोई इंसिडेंट आपके लाइफ में बॉलीवुड या बड़े बिजनेसमैन में कि जिन्होंने अपना lucky number चेंज किया हो या नाम चेंज किया हो और उनके जीवन में कुछ चमत्कार हुआ हो?
हम्म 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 हम्म। बहुत सारे एग्जाम्पल्स है, आप शायद अभी देख भी रहे होंगे, सोशल मीडिया पे काफ़ी हाईलाइट है। हमारे ऋतिक रोशन जी हैं, उन्होंने अपने नाम में एच ऐड किया है, एच नंबर फाइव को दिखाता है।
हम्म। अच्छा।
हाँ, आयुष्मान खुराना है, उन्होंने आयुष्मान में ए ऐड किया है, ए ए वन नंबर को दिखाता है। ठीक है, राजकुमार राव है, उन्होंने अपने नाम में चेंज किया है। इससे बेस्ट एग्जांपल मैं देता हूँ, अपने एकता कपूर जी हैं, उनके जितने भी सीरियल्स रहे हैं, शायद अब बहुत सारी ऐसी वुमेन्स हैं जो देख रही हैं, क्योंकि सास भी कभी बहू थी, कसौटी ज़िंदगी की, हर चीज़ कैसे ही क्यों शुरू हुआ, इसी numerology की वजह से, क्योंकि वो के उनको उनके लाइफ में जो अल्फ़ाबेट है, जो उसकी फ्रिक्वेंसीज है, वो उनको हेल्प कर रही है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
के नंबर दिखा, के जो अल्फ़ाबेट है वो दो नंबर को दिखाता है। दो नंबर किसका है? इमोशंस का, रिलेशनशिप का।
हम्म।
और ये सारे सीरियल्स कैसे हैं? इमोशन से, रिलेशनशिप से जुड़े हुए हैं। इसलिए इन चीज़ों को हम इस एंगल से देखते हैं। नो डाउट numerology को ट्रेंड जो है ये हमारे लोगों को अभी पता चला है, लेकिन सेलिब्रिटीज़, पॉलिटिशियंस, जितने भी बड़े बड़े लोग हैं, इसका यूज़ बहुत टाइम से कर रहे हैं और इसका बहुत अच्छा रिजल्ट देख रहे हैं। बट नो डाउट आज के टाइम पे लोग इसको समझ रहे हैं और अपने लाइफ में इम्प्लीमेंट कर भी रहे हैं।
अच्छा, ये न्यूमरोलॉजिस्ट क्या वास्तु से भी कनेक्ट है?
बिल्कुल है, न्यूमरो वास्तु का भी बहुत इंपैक्ट है, वो डायरेक्शन से हम देखे जाते हैं।
अच्छा।
एक बहुत अच्छा क्वेश्चन किया, मैं ऑन करना चाहूँगा। numerology में भी हमारी डेट ऑफ बर्थ में एक ऐसा नंबर है जिसको हम बोलते हैं एंजल नंबर, सीक्रेट नंबर।
हाँ। ठीक है।
और बहुत लोग नहीं भी जानते आपके लाइफ में कुछ ऐसे नंबर्स हैं जो आपके डेट ऑफ बर्थ में नहीं है, बट फिर भी आपके लाइफ में इम्पैक्ट करते हैं। मैं एग्जाम्पल लेके समझाता हूँ। मान लो किसी पर्सन का जन्म है पाँच अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे, बहुत ध्यान से सुनिएगा, पाँच अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे। इसकी डेट ऑफ बर्थ में कहीं भी सिक्स नंबर नहीं है, कहीं भी सिक्स नंबर नहीं है।
हम्म।
पाँच इसका Mulank है, पाँच तारीख को जन्म है।
हम्म।
इसको जब आप टोटल करेंगे ना, टोटल करने पर जो सिंगल डिजिट आएगा वो सिक्स आ जाएगा।
हम्म।
तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ इस पर्सन के लाइफ में सिक्स था ही नहीं, पर वो सिक्स नंबर आया।
हम्म।
ये यूनिवर्स ने दिया, गॉड ने दिया, वो सीक्रेट नंबर है। अब मैंने बोला था एक एंजल नंबर जिसको बोलते हैं हम कुआं नंबर, बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
कुआं नंबर निकालते हैं हम ईयर से, जिस ईयर को आपका जन्म हुआ है। एग्जाम्पल बता देते हैं, मान लीजिए किसी का जन्म उन्नीस सौ सत्तासी को हुआ है, नवासी पकड़ लेते हैं, तो one plus nine ten, ten plus eight eighteen, eighteen plus seven twenty five, ठीक है।
नवासी पकड़ लीजिए।
ट्वेंटी फाइव को टोटल करेंगे तो क्या आएगा?
सेवन।
सेवन। अगर आप मेल हैं, आप मेल हैं तो आपको इलेवन से माइनस करना है सेवन को, तो क्या आ जाएगा?
फोर, फोर आ गया फोर। इसका मतलब आपका जो कुआं नंबर है वो एंजल नंबर फोर आ रहा है। अगर आप फीमेल है, मान लो कोई फीमेल आई नाइनटीन एट्टी नाइन में, तो उसमें हम फोर से प्लस कर देंगे जो नंबर आया था।
अच्छा।
जी, जैसे आपका सेवन आया जो, उसको हम सेवन प्लस फोर करेंगे तो क्या हो जाएगा, इलेवन।
ठीक है।
इलेवन को फिर सिंगल डिजिट पे ले जाएंगे तो टू आएगा। इसका मतलब आपका कुआं नंबर फोर है, आप मेल हैं, बट फीमेल के केस में वो टू हो गया।
अच्छा।
और कुआं नंबर दिखाता है आपके डायरेक्शंस को, आपकी सक्सेस का डायरेक्शन क्या होना चाहिए, आपको किस डायरेक्शन में जॉब में जाना चाहिए, किस डायरेक्शन में बिजनेस करना चाहिए।
फोर जैसे अगर आपने बताया था फोर किसका है, जिसका है, उनका क्या होता है लक अगर ये एंजल नंबर है तो इससे क्या दर्शाता है फोर?
हाँ, अच्छा देखिए, कुआं चार नंबर दिखाता है राहु को।
अच्छा।
जस्ट एन एग्जांपल, आपका डेट ऑफ बर्थ है उसमें चार नंबर नहीं आया और आपको चार नंबर मिल गया, तो चार नंबर दिखाता है आपके कम्युनिकेशन को, sales and marketing, digital marketing.
ठीक है।
Rahu क्या है? ऐसा नंबर है जो भ्रम है, जिसको बोलते हैं भ्रम, विजनरी नंबर, शैडो है। कि राहु और केतु शैडो है ना, ये दो प्लैनेट शैडो है, तो जो दिखते ही नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
और मतलब ये आपके लाइफ में अगर फोर नंबर आ रहा था, मतलब क्या विजनरी एक होता है ना, जैसे चार नंबर राहु को दिखाता है, तो मतलब आप सेल्स मार्केटिंग, आपको ये पता है मुझे को सामने वाले से कैसे बात करनी है।
ओके।
बहुत अच्छी मैनिपुलेटिव पावर होती है, कम्युनिकेशन बहुत अच्छी होती है चार नंबर की।
ओके।
ये दिखाता है चार नंबर। अगर आपके लाइफ में चार नंबर नहीं था, मान लो डेट ऑफ बर्थ में कहीं भी चार नहीं आया और कुआं नंबर से चार आ गया, तो इसका मतलब कुआं नंबर का जो फ्रिक्वेंसी रहती है तीस से चालीस परसेंट इस नंबर की फ्रिक्वेंसी अब आपके पूरे लाइफ में रहेगा।
तो अब जैसे मान लीजिए चार है, तो उस इंसान को अब अपने डिसीजन में आगे घर ले रहा है, गाड़ी ले रहा है, नंबर ले रहा है, तो उस चार को यूज करना चाहिए हर जगह?
हम्म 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 हम्म। देखिए, कभी भी घर गाड़ी लेने के लिए हमेशा हमें Mulank और Bhagyank को यूज करना होता है, वहाँ कुआं नंबर का रोल नहीं है।
हाँ। अच्छा, कुआं नंबर कहाँ पे आएगा सर?
कुआं नंबर आपकी लाइफ में जो फ्रिक्वेंसीज है, मान लो आपको करियर में सपोर्ट कर सकता है, आपकी लाइफ में हो सकता है स्ट्रगल हो, हो सकता है आप कुछ, मान लीजिए एग्जाम्पल लेते हैं, आप काम कर रहे हैं ऑनलाइन का, आपके डेट ऑफ बर्थ में कहीं चार नंबर नहीं था, कहीं नहीं है, बट आपको कुआं नंबर चार आ गया, ये चार नंबर आपको यहाँ सपोर्ट करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
जस्ट मेरे में एग्जाम, मैं अपने एग्जाम्पल ले देता हूँ। मेरा जन्म है अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी, मेरे डेट ऑफ बर्थ में कहीं फोर नहीं है, कहीं फोर नहीं है।
हम्म। हम्म।
जब नाइनटीन एट्टी सेवन आप करोगे तो क्या आएगा, सेवन आएगा, इसको भी ऐड करने के बाद। और जब इसमें से इलेवन माइनस करेंगे आप सेवन को तो फोर आएगा, तो मेरा भी कुआं नंबर फोर है, ठीक है।
हम्म।
और मेरे ग्रिड में फोर नाइन टू एक ग्रिड होता है, आप एज आप समझेंगे, आप जब लोसू ग्रिड देखेंगे तो फोर नाइन टू प्लेन होता है, ठीक है, जो दिखाता है आपके मेंटल प्लेन को।
हम्म हम्म।
तो ऐसे अब क्या हुआ, आपकी ग्रिड पूरी हो गई, फोर नाइन टू की जब ग्रिड पूरी हो गई, ये दिखाता है शार्प मेमोरी को।
हम्म। हम्म।
ऐसे लोग इंटेलिजेंट होते हैं, शार्प माइंडेड होते हैं, इनकी मेमोरी बहुत शार्प होती है। फोर नाइन टू जिनकी ग्रिड पूरी होती है, तो कहीं ना कहीं जो अगर चार नंबर नहीं होता तो मेरे लाइफ में इंपैक्ट पड़ता।
लेकिन मुझे वो एक्चुअली एक लोसू ग्रिड होता है, मैं आपको ऐसा समझाता हूँ।
उस चार को कहाँ यूज़ करते हैं आप? अच्छा।
लोसू ग्रिड क्या होता है, टोटल नाइन ब्लॉक्स होते हैं, बहुत ध्यान से समझिएगा।
ओके।
एक होता है फोर नाइन टू, हॉरिजेंटल की बात करेंगे, फोर नाइन two.
हम्म। नाइन टू हाँ।
सेकेंड ब्लॉक में आते हैं थ्री फाइव सेवन, नीचे वाले थर्ड ब्लॉक में आते हैं एट वन सिक्स।
ओके। ओके।
जो हमारा फोर नाइन टू ब्लॉक है हॉरिजेंटल में, ये दिखाता है मेंटल प्लेन को कि बंदे का थॉट प्रोसेस, मतलब उसका मेमोरी कैसी है, शार्प माइंडेड होते हैं, उसके मेंटल मेंटलिटी को दिखाता है। थ्री फाइव सेवन जो सेकंड ब्लॉक है, ये दिखाता है इमोशंस को। ऐसे लोग बहुत ज़्यादा डिसीजन दिल से लेते हैं, लोग इनके ट्रस्ट को बार बार तोड़ते हैं। फिर नीचे वाला बताया था एट वन सिक्स, ये दिखाता है प्रैक्टिकल।
ओके।
ऐसे लोग पर्सन बहुत प्रैक्टिकल होते हैं, बहुत अच्छे बिजनेसमैन होते हैं, चीज़ों को बहुत ही डीपली में जाके डिसीजन लेते हैं।
ये तो पूरा सर कंप्लीट ज्योतिषाचार्य हो गया, यानी नंबर से पूरा कैरियर प्रेडिक्ट कर देना, बिहेवियर बता देना, ये तो अ, अच्छा लक को मजबूत करने के लिए क्या ये नंबर का फेरबदल करके किया जा सकता है?
जी। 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 हम्म। <laughs> बिल्कुल किया जा सकता है, जैसा भी बहुत ट्रेंडिंग है नेम numerology.
हम्म।
नेम numerology का, अगर नेम numerology क्या है, रेमेडी है, ये एक साइंस है, रेमेडी है, मतलब आपके लाइफ को बैलेंस करने का।
हम्म।
मेरा एग्जाम्पल है, ले लो, मेरा नाम आदर्श पांडे था। पहले मेरा जो नेम आता था आदर्श पांडे, वो एट पे आता था, और मेरा वन, मेरा Mulank वन है अट्ठाईस से। मेरी लाइफ बहुत स्ट्रगल, मतलब जर्नी रही है, बट अप एंड डाउन बहुत आए हैं। पर जब मैंने इसको पढ़ा, इसको जाना, फिर मैंने अपने लाइफ में अपने स्पेलिंग को चेंज चेंज किया। अब मेरा नेम में लास्ट में देखिएगा डबल एच है, A D A R S double H P A double N D E Y है। और लाइफ में मैंने अपने बहुत सारे चेंजेस देखे। क्यों? मैंने अपने नाम को पाँच पे ले गया, क्योंकि मेरे लाइफ में, मेरे लोसू ग्रेड में पाँच नंबर मिसिंग है ना, मेरे डेट ऑफ बर्थ में फाइव है कहीं, तो मुझे पाँच नंबर चाहिए। देखो कि पाँच नंबर तो बैलेंस को दिखा रहा है, बिजनेस को दिखा रहा है। अपने नाम को मैं पाँच पे लेके गया।
अच्छा, आपने मतलब अच्छा जब आप मॉडिफाई करते हैं तो आधार कार्ड, पैन कार्ड, जन्मपत्री वहाँ कैसे करते हैं?
हम्म। हम्म। हाँ। देखिए, हम लोग ये रिकमेंड करते हैं कि हम वहाँ पे अगर बच्चा छोटा है तो हम चांसेस है, लेकिन हम इसको चेंज नहीं कराते। हम इसके कुछ रेमेडीज़ हैं। हम ये बोलते हैं, मान लीजिए हमने आपका नेम करेक्शन किया, तो आप जिस नाम को मैंने आपको करेक्शन किया, तो सबसे इंपॉर्टेंट है इस नाम को अपने सबकॉन्शियस माइंड में बैठाना, क्योंकि यूनिवर्स से कनेक्ट आप तभी करेंगे जब आपका सबकॉन्शियस माइंड को एक्सेप्ट करेगा।
हम्म हम्म।
तो हम इसकी रेमेडीज़ बताते हैं। नेम के बाद अगर आपका कोई नेम करेक्शन हुआ, हम ये बोलते हैं उस नेम को ग्रीन पेन से 43 डेज 43 टाइम्स वाइट या येलो पेपर में, और पेपर ब्लैंक होना चाहिए, मतलब प्लेन पेपर पे लिखना चाहिए।
हम्म। हम्म।
इसके बाद उसको 21 डेज 21 टाइम्स, फिर इसी को 11 डेज 11 टाइम्स कंटिन्यू लिखना है, ब्रेक नहीं करना है।
हम्म हम्म। हम्म। अच्छा।
कंटिन्यू, ब्रेक हो गया तो आपको फिर से करना पड़ेगा। सेकेंड हम बोलते हैं आप सोशल मीडिया पे हैं, आप अपने सोशल मीडिया पे उस नाम को अपडेट करिए, आप अपने सिग्नेचर को चेंज करके उस नाम को, अपनी फ्रिक्वेंसी को अपने लाइफ में ला सकते हैं।
इसके साथ आपका विजिटिंग कार्ड है, आपकी ईमेल आईडी है। इन तरीके से हम अपने नाम को बैलेंस कर सकते हैं।
अच्छा, सिग्नेचर भी मैटर करता है?
सिग्नेचर भी मैटर करता है।
अच्छा।
आपका सिग्नेचर बहुत मैटर करता है। आपके सिग्नेचर आपकी personality को, आपके थॉट प्रोसेस को दिखाता है। आप लोगों ने देखा होगा कुछ लोग अपने नाम को सिर्फ सिंगल, जैसे अगर किसी का नाम, मान लो मेरा नाम आदर्श है, मैंने सिर्फ ए बनाया, सिग्नेचर कर दिया, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
और हम कुछ लोग होते हैं जो पूरा नाम को लिखते हैं। आपकी आइडेंटिटी आपको दिखाती है, आपके सिग्नेचर आपको रिप्रेजेंट करते हैं कि आप सोचते कैसे हैं, आपका थॉट प्रोसेस कैसा है।
अच्छा, कहावत कहा गया भोजपुरी में कि पूत के पांव पालने में दिख जाते हैं।
हम्म, राइट।
तो क्या कुछ numbers ऐसे भी हैं जो कि कोई आगे चल के राजा बनने वाला है या लीड करने वाला है और उसके numbers पहले ही बता देंगे और वो सही भी होते हैं?
हम्म, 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 हम्म,
ये कितना सही होते हैं अगर जैसे मैंने पहले ही किसी को प्रिडिक्ट कर दिया?
राइट। हम्म, हम्म। देखिए मैं बताऊँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। आपके numbers आपके आइडेंटिटी बताते हैं। मैं एग्जांपल लेके देता हूँ। मान लो जैसे वन नंबर है, सूर्य का नंबर है, मैं कंप्लीट करना चाहूँगा, वन से लेकर नाइन नंबर तक को बता देता हूँ।
सबको? हाँ सर, हाँ।
वन नंबर दिखाता है सूर्य को।
हम्म हम्म हम्म
सूर्य क्या है? एनर्जी है, राइट। एक लीडर है जो लीड करता है सारे प्लैनेट्स को। तो ऐसे लोग लीडरशिप क्वालिटी बहुत अच्छी होगी, रूल करेंगे, जहाँ भी रहेंगे अपने आप को लीड करने की कोशिश करेंगे, हमेशा दिखाने की कोशिश करेंगे।
हम्म।
नेम फेम बहुत पसंद है एक नंबर को। और प्रॉब्लम है ईगो की, थोड़ा सा लोग इगोस्टिक, भाई राजा है, इगोस्टिक नेचर होता है, चीज़ों को अपने अकॉर्डिंग चलाने की कोशिश करता है।
यानी जिसका डेट ऑफ बर्थ दस है, दस तारीख पैदा हुए हैं, तो एक हुआ।
हाँ हाँ, उनका भी वन है। मैं बता दूं, जिनका भी डेट ऑफ बर्थ एक तारीख, दस तारीख, उन्नीस तारीख और अट्ठाईस तारीख है, ये सारे वन नंबर है, राजा का नंबर एक नंबर है।
हाँ, राजा नंबर है। हम्म।
बट इसमें जो बेस्ट नंबर माना जाता है उन्नीस नंबर माना जाता है। वन और नाइन का कॉम्बिनेशन हमारे मुकेश अंबानी जी हैं, क्योंकि वन और नाइन साथ में आया, राजा और सेनापति साथ में बैठ गए हैं। इसकी भी एक बहुत अच्छा फ्रिक्वेंसी देखी जाती है। नम, आपका नाम जो Mulank है वो किस नंबर से आ रहा है ना, ये बहुत मैटर करता है।
ओके, और दो नंबर?
दो नंबर का है, जैसे दो नंबर है आपका, आपका इसके बाद ग्यारह नंबर है, बीस नंबर है, ट्वेंटी नाइन नंबर है।
एक नंबर बताया आपने, दो नंबर क्या दर्शाता है?
हाँ, दो नंबर दिखाता है चंद्रमा को, मून।
ओके,
अगर मैं बात करूं माँ को दिखाता है, शांत होते हैं थोड़ा सा, इनकी इंट्यूशन पावर बहुत अच्छी होती है, बट इमोशनल बहुत होते हैं।
ऐसे लोग कैसे होते हैं?
जैसे आपने चंद्रमा देखा है ना, पंद्रह दिन घटता है, पंद्रह दिन बढ़ता है, इनका माइंड ऐसा होता है, फ्लिकरिंग माइंड होता है। अभी कुछ बोलेंगे, दस मिनट बाद कुछ और बातें करेंगे। हो सकता है इमोशनल बहुत होते हैं, किसी चीज़ को बहुत जल्दी दिल पे लगा लेते हैं।
हम्म।
इस तरह देखा जाता है दो नंबर के लिए, ठीक है।
ओके, तीन नंबर, हाँ।
अब बात करते हैं तीन नंबर। तीन नंबर है गुरु का नंबर, जुपिटर सबसे हैवी प्लेनेट है। और तीन नंबर दिखाता है नॉलेज को भी। इन लोगों को नॉलेज लेना बहुत पसंद है, एजुकेशन इंडस्ट्री में बहुत अच्छा करते हैं ऐसे लोग। बट एक प्रॉब्लम है, ये लोग इनिशिएटर बहुत अच्छे होते हैं बट फिनिशर अच्छे नहीं होते, कहीं ना कहीं देखा गया है। अगर तीन नंबर की बात करूँ, तीन नंबर आता है तीन से, अगर बात करें बारह से, इक्कीस से और तीस से, इनमें जो सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन माना जाता है वो माना जाता है आपका इक्कीस नंबर, ट्वेंटी वन।
ओके।
और ट्वेल्व भी अच्छा नंबर है, लेकिन ट्वेल्व में प्रॉब्लम यही बोला, स्टार्टर बहुत अच्छे हो बारह नंबर वाले, पर फिनिशर अच्छे नहीं होते, कहीं ना कहीं चीज़ों को ब्रेक ब्रेक कर देते हैं, बीच में रोक देते हैं। ये थोड़ा सा ध्यान रखना है इनके लिए। बहुत अच्छे काउंसलर होते हैं, बहुत अच्छे एडवाइज़र होते हैं ये लोग।
हम्म हम्म। ओके।
अगर ये लोग किसी ऐसी इंडस्ट्री में जहाँ जो लोगों को एडवाइस करना है, लोगों को गाइड करना है, मतलब नॉलेज देनी है, वहाँ पे लोग बहुत अच्छा करते हैं।
ओके।
अब बात करते हैं चार नंबर। चार नंबर जिनका डेट ऑफ बर्थ चार हो, तेरह तारीख हो, बाईस तारीख हो या इकतीस तारीख हो, ठीक है। चार नंबर है राहु का, मतलब जो दिखता ही नहीं है, शैडो ऑफ सन, ठीक है, शैडो है, दिखता नहीं है, हेड है, साफ माइंडेड होते हैं, इन्हें पता है हमें अपना काम कैसे करवाना है, थोड़ा आर्गुमेंटेटिव हो जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
बट यस, अगर ये लॉ सेक्टर में चले जाएँ, सेल्स मार्केटिंग में चले जाएँ तो बहुत अच्छा करते हैं ये लोग, क्योंकि माइंड का ही गेम है सारा, वहाँ दिमाग लगाना है, तो वहाँ पे ये बहुत अच्छा करते हैं ऐसे लोग। पाँच number best, my favourite number है पाँच, हमेशा से। पाँच नंबर पाँच जिनका डेट ऑफ बर्थ है, है ना, चौदह तारीख है, तेईस तारीख है, तीन ही आते हैं। इन तीनों में सबसे बेस्ट है वो है ट्वेंटी थ्री जो आपका है। पाँच नंबर में ट्वेंटी थ्री बेस्ट, क्योंकि टू और थ्री से आ रहा है। टू कौन है? मून है, चंद्रमा है, माँ है। तीन कौन है? गुरु है, साथ में कॉम्बिनेशन बैठे हैं दोनों, बहुत अच्छा, वो लोग अच्छा करते हैं लोग लाइफ में। ड्रीमर होते हैं, बहुत बड़े ड्रीमर होते हैं पाँच नंबर वाले। इनको ना लाइफ में ना कुछ डिफरेंट करने का होता है, मतलब होता है ना एक लाइफ में लोग जो कर रहे हैं सब लोग वही कर रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
पाँच नंबर वाले थे ये नहीं करना यार, कुछ अलग करना है, सोचने का तरीका डिफरेंट होता है, इसलिए इसको हम बोलते हैं बेस्ट नंबर, फाइव नंबर माना जाता है। अगर बात करूँ बिजनेस बहुत अच्छा माना जाता है। अगर कोई एडवेंचरस से चीज़ें करें इनके लिए बहुत अच्छा। बैंकिंग और आईटी इंडस्ट्री बेस्ट मानी जाती है इनके लिए। मतलब कुछ ऐसा कि जैसे आईटी में भी सिटिंग जॉब, फील्ड वाली जॉब नहीं सपोर्ट करेगा इनको।
समझ गया।
अगर फील्ड में है जाएंगे वो सपोर्ट नहीं करेगा।
हम्म।
अगर चार होगा तो अच्छा कर ले जाएंगे, लेकिन अगर सिटिंग में आईटी इंडस्ट्री में आ गए तो बहुत अच्छा करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
अब बात करते हैं छः नंबर, शुक्र का नंबर है। सब कोई चाहता है लग्जरी, है ना, रिलेशनशिप, शादी करना है भाई, जिसकी शादी नहीं हो रही है उसको सिक्स नंबर दे दो। हमारे पास आते हैं बहुत सारे क्लाइंट, शादी नहीं हो रही सर क्या करें, हम उनको बोलते हैं कि भाई ना, या तो mobile number सिक्स पे ले जाओ या अपना नेम सिक्स पे ले जाओ।
हम्म। हम्म।
आपके फैमिली को दिखाता है, सिक्स नंबर लग्जरी का नंबर है। अगर मैं बात करूँ ऐसे तो ये शुक्र है, ठीक है, राक्षसों के गुरु थे, डेविल गुरु थे ये, बट बहुत अच्छा नंबर माना जाता है सिक्स। मेरा फेवरेट नंबर मैं बात करूँ तो वन फाइव सिक्स को मैं बहुत पसंद करता हूँ। तो सिक्स नंबर आपको कहीं ना कहीं अगर आपकी लाइफ में सिक्स ज़्यादा भी है तो भी प्रॉब्लम आ जाता है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो सकते हैं, फैमिली के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो जाना, अपने फैमिली को लेकर हर छोटी छोटी बात पे अपने फैमिली के बारे में सोचना, अपने अगर आपको अपॉर्चुनिटी आ रही है तो अब आप अपॉर्चुनिटी को मिस कर देते हो अपनी फैमिली की वजह से, तो ये थोड़ा सा चैलेंज देखा जाता है, बट ये बहुत अच्छा नंबर माना जाता है। सेवन नंबर है केतु, बताया था अभी, शैडो ऑफ मून, बॉडी है, हेड है ही नहीं, स्पिरिचुअल का नंबर है, अकल्ट का नंबर, अगर कोई अकल्ट में जाना चाहता है, रिसर्च में जाना चाहता है, वो उनके लिए सात नंबर बहुत अच्छा है, मेडिकल लाइन में बहुत अच्छा है ये, क्योंकि ये लोग बहुत लॉजिकल होते हैं।
हम्म।
ये लोग ये चीज़ों को ना हर चीज़ दिल से सोचते हैं, कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं, तो ये चीज़ इनके साथ देखी जाती है सात नंबर के साथ।
हम्म।
बट हम ये बोलते हैं कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट का नंबर है। आपको लाइफ में कितना भी मिल जाए ना, कुछ ना कुछ कमी रहती ही रहती है, कुछ और यू मतलब होता है ना कि यार ये और अच्छा हो सकता था, इस तरह की चीज़ें कभी कभी इनके साथ हो जाती हैं।
हम्म।
बट यस, दिल के बहुत साफ होते हैं, अगर ये आपको अपना मान लेते तो फिर छोड़ते नहीं है। ये सात नंबर के साथ बहुत कॉमन है।
हम्म।
आठ नंबर साल भी आठ का ही चल रहा है 2024 को अगर आप ऐड करेंगे तो आठ है।
हम्म।
बूम कर रही है रियल एस्टेट इंडस्ट्री आज के टाइम पे।
हम्म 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 हम्म
एग्रीकल्चर देखो नेचुरल चीज़ें कितनी चल रही है तो आठ नंबर दिखाता है शनि को रूल करता है। अगर मैं वैसे बात करूँ एलिमेंट की तो अर्थ को दिखाता है। शनि मतलब सनय सनय थोड़ा स्लो बट मेहनत दिखाता है हार्ड वर्क। जितना आपका पसीना निकलेगा और जितना आप डिसिप्लिन रहेंगे, जितना चीज़ों को प्रॉपर अपने टाइम के साथ करेंगे, उतनी आपको सफलता मिलेगी।
हम्म। हम्म मिलेंगे हम्म।
अगर आपने डिसिप्लिन नहीं है तो आपको चैलेंज आएगा। चार नंबर भी सेम है। चार नंबर दिखाता है डिसिप्लिन को और ऑर्गेनाइजेशन को। अगर आपने ये चीज़ें बैलेंस नहीं करी तो चार नंबर तो स्ट्रगल देगा और आठ नंबर भी आपको बहुत स्ट्रगल देगा। ऐसा बोला भी जाता है, खुद का एक एक्सपीरियंस है कि पैंतीस साल तक आठ नंबर वाले बहुत स्ट्रगल करते हैं। बट अगर वो पैंतीस साल तक मेहनत कर रहे हैं, वो स्ट्रगल तो कर रहे हैं, बट अगर मेहनत कर रहे हैं तो शनि उनको बहुत देता है, फिर रोकता नहीं।
हम्म। हम्म।
अपने नरेंद्र मोदी एग्जाम्पल है उसके। पचास साल तक आई थिंक हम लोग नहीं जानते थे, आज सेवेंटी फाइव के मैं भी उनको दस पंद्रह साल से ही जानता हूँ। उसके बाद उन्होंने जो छलांग लगाई है पूरा वर्ल्ड जानता है उनको। तो ये है आठ नंबर, ठीक है।
क्या बात है।
उसके बाद आता है नाइन नंबर, सेनापति, कमांडर, जो राजा के बाद पूरे चीज़ को लीड करता है।
हम्म।
हर को लीडरशिप क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। टीम को कैसे लेके चलना है, अगर आपके, मैं आपको बता देता, अगर आपके वो डिसीजन लेना है कि यार अपने टीम में किसको मैं अपने बाद थोड़ा हैंड ओवर करूँ सामान, तो एक नंबर और नाइन नंबर, ये लीडरशिप बहुत अच्छी, मैनेजमेंट स्किल्स बहुत अच्छी होती है इनको।
अच्छा।
कैसे ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजेशन को या टीम को लेके चलना है नाइन नंबर को पता है।
हम्म। हम्म हम्म।
हाईली अग्रेसिव नेचर होते हैं, एनर्जेटिक बहुत होते हैं।
हम्म। हम्म।
और एक बात बोलूँ, इनको दानवीर कर्ण भी कहा जाता है। अगर ये देने पे है ना तो दे, सब दे देंगे, हाँ, और लेने पे आए तो सब छीन लेंगे, मूडी होते हैं, ये चीज़ देखी जाती है।
अच्छा नौ नंबर। ओके। बाप रे।
और हम एक चीज़ और बोलते हैं, अगर नाइन नंबर है ना और करियर सिलेक्शन करना है कि लाइफ में क्या करे, तो मैं दो चीज़ें बोलता हूँ, या तो इनको स्पोर्ट्स में डाल दो, स्पोर्ट्स में करने दो, या इनको पॉलिटिक्स या गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत सपोर्ट करता है। गवर्नमेंट सेक्टर में मैं एक नंबर और बता देता हूँ, अगर आया हूँ आपके, मैं सोच रहा हूँ podcast पे कुछ चीज़ें मैं बताता नहीं हूँ। One number, nine number, eight number, ये तीन नंबर ऐसे हैं जो गवर्नमेंट्स को रूल करते हैं। अगर किसी के डेट ऑफ बर्थ में नंबर हैं और वो सोचते ना सर हम गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करें ना करें, हम कर, हम I S P C S bank, मतलब एग्जाम्पल, तो अगर इनके ग्रिड में ये नंबर्स हैं, Mulank या Bhagyank है या इनके लोसू ग्रिड में भी है, तो इनको गवर्नमेंट सपोर्ट मिलेगा ही मिलेगा, अच्छा करते हैं।
क्या बात है।
यस।
सो, अब आपने ये नंबर बता दिए। <clears throat> सो पाँच नंबर, अब इसको बिजनेस में लेके चलते हैं।
हाँ।
मान लो कोई बिजनेसमैन है जिसका पाँच नंबर है Mulank, अब वो अगर हायरिंग करता है अपने लेफ्ट और राइट के लिए दो मैनेजर, तो किस नंबर वालों को हायर करना चाहिए उसको?
हम्म। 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 बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अभी मैंने यही बोला कि पाँच नंबर सबका फ्रेंडली नंबर है, लेकिन पाँच नंबर जो सबसे ज़्यादा क्लोज है, आप भी सोचिए, राजकुमार है, सबसे ज़्यादा क्लोज किसके पास रहेगा?
अच्छा। हम्म।
अपने मम्मी के साथ, माँ के साथ, दो नंबर के साथ, पाँच, एक नंबर उसके पिता है, क्लोज रहेगा।
हम्म। हम्म।
तीसरा कौन रहेगा? उसके फ्रेंड। फ्रेंड किसको मानता है? ये अपना चार नंबर को अपना फ्रेंड मानता है। तो ये नंबर उसके साथ अच्छे रहते हैं वो। और एक, दो और चार, ये दो नंबर को, इन तीन नंबर को पाँच अच्छा फ्रेंड मानता है। बट मैंने जैसे बोला पाँच नंबर के लिए सारे फ्रेंड हैं, वो किसी को दुश्मन मानता ही नहीं क्योंकि राजकुमार है। पाँच नंबर की एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम नहीं कह सकता, अच्छी चीज़ है, उसको जिसके साथ डाल दो ना वो वैसे ही हो जाता है। बच्चे कैसा होता है भाई, अगर कोई अच्छे लोगों के साथ डाल दोगे तो उनके साथ रहेगा, उनके तरह ऐसा हो जाएगा।
समझ गया। हम्म। हम्म हम्म।
अगर निगेटिव लोगों के साथ डाल दोगे तो वो ऐसा हो जाएगा। तो पाँच नंबर चंचल है, जैसे इन्वायरमेंट में पाँच नंबर को डालोगे वैसे ही हो जाएगा। ये पाँच नंबर है।
अच्छा, क्या बात है। सो अब ये बताएं आप कि अब मान लीजिए नाम माँ बाप रखते हैं, मैंने देखा है गुड्डू, पप्पू, चिंटू, ये आ, पप्पू अक्सर मोबाइल वाले निकल जाते हैं।
हाँ। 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 <laughs>
राहुल नाम से, जो राहुल नाम है वो बहुत अच्छा स्पोर्ट में होते हैं।
हाँ हाँ। राइट।
प्रशांत नाम के लोग थोड़ा डिसेंट से होते हैं।
हम्म हम्म।
चंदन नाम जल्दी सुनने को नहीं मिलता, वो भी शांत होते हैं, ठीक है।
हम्म हम्म।
और चिंटू बड़ा चुलबुला नाम है, चुलबुला नाम है।
हम्म। कॉमन नेम है। हम्म चल बड़ा नाम है।
तो जब नाम ये रखा जाता है तो क्या उसके पीछे यूनिवर्स का कोई गेम होता है या वही नाम वो करवाते हैं?
हाँ हाँ। हाँ। आ, अब बिल्कुल देखिए क्या होता है ना कि जब हमारे जस्ट एन एग्जांपल, हम लोग जब घर में कोई बच्चा होता है तो हमारे माइंड में जो क्वेश्चंस आता है, जो नाम आता है, वो हमारे नहीं, वो यूनिवर्स ही देता है।
इसके बारे में थोड़ा सा। अच्छा।
रखने को तो हम कुछ भी रख सकते हैं, बट कहीं ना कहीं यूनिवर्स वो आपको इंडिकेट करता है। और या फिर हम पहले से प्लान करके रखते हैं। दो देखो हमारे टाइम में दो नाम होते थे, घर का नाम और एक स्कूल या प्रोफेशन जो हम अभी कॉमन बुलाए जाते हैं।
हाँ, एक लोग राशि का नाम बोलते थे और एक वैसे नाम बोलते थे।
हाँ। हाँ।
राशि का नाम कोई बताता नहीं था,
हाँ, राशि के नाम लोग बताते नहीं, कोई बोला जाता है कि पेरेंट्स राशि के नाम ना ले तो अच्छा माना जाता है।
तो वही नेम असली है।
हाँ, असली नाम वही होता है जो आपका राशि का नाम है, वही अल्फ़ाबेट्स आपको पूरे लाइफ में रूल करते हैं, वही इंपॉर्टेंट है।
अच्छा,
यस, जो बट अब मैं एक चीज़ बोलूँ, जैसे आपने बोला चिंटू, राहुल, कहीं ना कहीं ये किसी अल्फ़ाबेट से स्टार्ट हो रहे हैं। जैसे चिंटू देखेंगे तो सी से स्टार्ट हो रहा है, राहुल आर से स्टार्ट हो रहा है। और मैंने अभी शुरू में बताया था कि हर अल्फ़ाबेट किसी ना किसी नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं।
मतलब ए से लेकर जेड तक का भी अपना नंबर है।
बिल्कुल नंबर है सर, हर नाम, आपका नाम चंदन है ना, तो चंदन में C A C H A N D A N, her alphabet का एक नंबर है और उसकी हर नंबर की एक फ्रिक्वेंसी आप रूल कर रहे हैं अपने लाइफ में, उसका इम्पैक्ट आपके लाइफ में आ रहा है। स्टार्टिंग में मैं बताता हूँ, देखिए नेम का numerology में तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने बोला है तो मैं आपके podcast में शेयर करना चाहूँगा।
हम्म हम्म हम्म
पहला इंपॉर्टेंस है first letter of your name.
फर्स्ट लेटर मतलब आपका नाम का स्टार्टिंग सी से है, ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपका नाम शुरू किससे हो रहा है।
हम्म। हम्म।
सी दिखाता है तीन नंबर को, तो मतलब आप तीन नंबर को रूल कर रहे हैं। इसके बाद आता है your first full name. First full name मतलब चंदन, ये आपका, इसको जब टोटल करेंगे C H A N D A N, इसको जब ऐड करेंगे तो उसमें भी एक नंबर आएगा। ये सेकेंड नंबर आप इसको जो रूल कर रहे हैं। फिर आपका आएगा फुल नेम चंदन मिश्रा, उसको भी चंदन का भी एक टोटल आएगा और मिश्रा जी का भी एक टोटल आएगा, राइट। वो टोटल करेंगे तो उसका भी एक नंबर आएगा। तो तीन नंबर की फ्रिक्वेंसीज आप अपने लाइफ में रूल कर रहे हैं, सी की, चंदन की और चंदन मिश्रा की।
ओके।
यस।
और इन सब का एक नंबर है जो कि numerology में आपको नंबर वो बताते हैं जब आप कंसल्टिंग किसी से लेते हैं तो।
हम्म। हाँ। यस यस।
अब मान लीजिए कोई जीवन में बहुत परेशान है, हेल्थ इशू है, रिलेशन उसके टूट रहे हैं, वो समझ नहीं पा रहा लाइफ में क्या हो रहा है, तो क्या वो किसी कंसल्टेंट से मिलके चीज़ों को सुधार सकता है, नाम चेंज करके, नंबर चेंज करके?
हम्म। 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 बिल्कुल सुधार सकता है। अभी मैं एग्जांपल देके बताता हूँ। मेरे पास एक क्लाइंट आए थे, उनके ग्रेड में बड़े बहुत अच्छे नंबर थे, फाइव भी था, सिक्स भी था, सब था।
हम्म। हम्म।
पर उनका जो नेम था ना, उनका जो नाम भाग्यांक था, सॉरी Mulank था वो एक था, और उनका जो भाग्यांक था वो तीन नंबर पे था, तीन था।
हम्म। हम्म।
तो जो तीन का जो एनिमी है वो छः नंबर है। तीन का एनिमी बोलते हैं ना छत्तीस का आंकड़ा, थ्री और सिक्स, थ्री कौन है? देवताओं के गुरु, सिक्स है राक्षसों के गुरु।
हम्म।
सोच अलग है। वो कहते हैं इथिकल चीज़ों से सीखो जीतो, वो कहते हैं नॉन इथिकल से भी चलेगा। उनका जो नेम था वो सिक्स पे आ रहा था, समझिएगा।
हम्म हम्म
लोसू ग्रेड उनकी बहुत अच्छी, फाइव भी है, सिक्स भी है, वन उनका Mulank है, थ्री उनका कंडक्टर है, बट वो स्ट्रगल कर रहे थे, चीज़ें डिले हो रही थी।
हम्म। हम्म।
फिर मैंने जब उनके नेम को चेक किया तो उनका नाम छः पे जा रहा था। इसका मतलब वो अपने भाग्यांक, देखिए भाग्यांक जो destiny है ना, मैं आपको ऐड ऑन करना चाहूँगा आपके podcast में, आपका जो Mulank है वो आपका जन्म से लेके एवरेज तीस साल तक रूल करता है सत्तर परसेंट, और तीस परसेंट आपका भाग्यांक रूल करता है।
हम्म। हम्म। अच्छा। तीस साल के बाद।
हाँ, मतलब मान आप आज एक आपका जन्म हुआ, तीस तीस साल एवरेज पैंतीस साल तक आपका Mulank जो आपका डेट है वो आपको रूल करेगा सत्तर परसेंट, उसकी एनर्जी सत्तर परसेंट है।
हाँ। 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 ओके।
भाग्यांक की एनर्जी तीस परसेंट रहती है। लेकिन तीस साल के बाद, पैंतीस साल के बाद Mulank की जो फ्रिक्वेंसी जो एनर्जी है वो तीस परसेंट हो जाती है। और उसके बाद जो बोलते हैं लाइफ पाथ नंबर, आपका destiny नंबर है जो भाग्यांक, एंजल नंबर जो डिफरेंट, वो कुआं नंबर है, वो कुआं नंबर है।
जो एंजल नंबर बता रहे हैं आप। ओके, ठीक है। हाँ।
जो destiny नंबर है, जो आपका आपका date plus month plus year हमने टोटल किया था, हाँ भाग्यांक है।
जो भाग्यांक है।
ये तीस और पैंतीस साल के बाद आपको मतलब आपको रूल करना शुरू करता है सत्तर परसेंट, ये चेंज हो जाता है।
बाप रे।
या लोगों का ये भी मानना है मैरिज के बजाय आपकी शादी हो जाती है ना, उसके बाद आपका भाग्यांक ज़्यादा एक्टिवेट हो जाता है, Mulank की जो फ्रिक्वेंसी जो कम होने लगती है।
इस तरीके से भी आपकी लाइफ में Mulank और Bhagyank का इम्पैक्ट पड़ता है।
तो जो शादियां कुंडलियां देखते हैं उसमें भी ये नंबर मैटर करते हैं?
हम्म। बिल्कुल मैटर करते हैं, बहुत मैटर करते हैं। आप जब शादियां लोग कहते हैं ना, हमारे लोग कहते हैं अट्ठाईस गुण मिल रहे थे, फिर भी प्रॉब्लम क्यों आ रही है?
हम्म।
हो सकता है लड़की के साथ आपने जिससे मैरिज की वो एंटी नंबर पे हो। मान लो आपका Mulank एक है, लड़की का जो Mulank है वो आठ है, दोनों दुश्मन है, थॉट प्रोसेस मिलेगा ही नहीं, आपकी सोच मिलेगी ही नहीं, प्रॉब्लम तो आनी ही आनी है। इसलिए नेम करेक्शन में भी यही मैं बताना चाह रहा था, अगर आपका नेम आपके एंटी नंबर पे चला गया, कितने भी अच्छे नंबर हो, लाइफ में आपके चैलेंज रहेगा, आप पे सेंड हो,
चाहे वो दोस्त हो, चाहे वो पार्टनर हो, चाहे कुछ भी हो।
एनीवन एनीवन, हर जगह ये फॉलो करता ही है। आपका एंटी नंबर पे अगर आप कुछ भी कर रहे हैं तो चैलेंजेस वो आपको दे सकता है।
हाँ। यानी लोगों के लाइफ में हेल्थ इशू हो, मेंटल इशू हो, फाइनेंशियल इशू हो, रिलेशनशिप इशू हो, तो उनको अपना नंबर चेक करवाना चाहिए, दुरुस्त करके वो ठीक हो सकता है।
हम्म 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 राइट, बिल्कुल, हम्म बिल्कुल हो सकता है,
मतलब numbers एक बड़ा मैटर करता है।
बहुत ज़्यादा।
अच्छा, कुछ लोगों को सर ना नंबर दिखते हैं, जैसे कोई आंख खुलता है तो वन वन दिख रहा है, किसी को तीन पंद्रह दिखता है, तो क्या इनका क्या मीनिंग है?
हाँ। <laughs> राइट, हाँ,
क्या करंट मीनिंग होता है या फ्यूचर में कुछ इंसिडेंट होने वाला है उसका है इंडिकेटर, क्या होता है ये?
यस यस। आ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, इसको हम बोलते हैं एंजल नंबर इन the दूसरे वे में, जिसको बोलते हैं हम एक तरह से यूनिवर्स का सिग्नल बोला जाता है इनको, मैसेंजर ऑफ गॉड।
ओके। अच्छा।
गॉड आपको या यूनिवर्स आपको कुछ सिग्नल देना चाहता है, समथिंग न्यू।
हम्म।
जैसे आज के टाइम में बहुत कॉमन है इलेवन इलेवन मैनिफेस्टेशन लोग करते हैं इलेवन इलेवन।
आपको क्या दिखता था? Eleven eleven. ओके।
हाँ, तो इलेवन दिखाता है वन नंबर को, सूर्य को दिखाता है।
हम्म।
सूर्य दिखाता है न्यू अपॉर्चुनिटी को। हो सकता है आपके पास कोई न्यू अपॉर्चुनिटी आ रही हो, कुछ नई जर्नी आप शुरू करना चाहते हो, या हो सकता है आपके मन में आइडियाज़ तो हैं बट आप इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे हैं, रिस्क लेने की मतलब रिस्क नहीं ले पा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो आपको ऊपर वाला ये दिखाना चाह रहा है कि आप इनिशिएट तो करिए, आप शुरुआत तो करिए, रास्ता अपने आप बनेगा। ये एंजल नंबर है। एंजल नंबर सिंपल सी बात है, चाहे वन वन दिखे चाहे टू टू दिखे, हर नंबर की एक फ्रिक्वेंसीज है, एक सिग्नल है।
एंजल की कोई सीरीज होती है जैसे वन टू थ्री दिखता तो उनको?
हाँ बिल्कुल, हाँ, ये वन टू थ्री मतलब एक ये बढ़ता हुआ नंबर है। देखिए नंबर भी बढ़ते हुए होते हैं कम होते हुए।
अच्छा।
बढ़ता हुआ नंबर ये दिखाना चाह रहा है कि आपको अपॉर्चुनिटी आने वाली है, आपके पास कुछ नया आने वाला है, आप बिल्कुल रेडी रहिए। देखिए क्या है ना, ये सिंबल है, यूनिवर्स आपको आके बोलेगा नहीं कि ये करना है, वो आपको सिग्नल एंजल नंबर के फॉर्म में देता है।
इंडिकेट कर रहा है वो numbers के फॉर्म में।
यस, ये, ये आपको इंडिकेट ही कर रहा है numbers के फॉर्म में।
ओके।
नंबर क्या एक सिंबल है, एक एनर्जी है, एक ऑरा है, जिसको आपको समझना है। हम बोलते हैं ना कि हम लोग अपने numbers को फील करते हैं। मैं अपने स्टूडेंट को भी बताता हूँ कि अगर आपको कभी भी किसी की कुंडली आए, दो चीज़ें बहुत मैटर करती है। पहला, नंबर को आपको ऑब्जर्व करना है। अगर मान लीजिए एक दो मतलब ट्विंस हुए, जुड़वा भाई हैं, क्या लगता है दोनों की लाइफ एक जैसी रहेगी?
हम्म हम्म। हम्म।
बिल्कुल नहीं रहेगी, क्योंकि वो जो एनर्जी रहेगी वो तो रहेगी डेट ऑफ बर्थ की, उसका नाम अलग होगा। हो सकता है उसका नाम अर्जुन हो, उसका नाम करण हो, एज एग्जाम्पल, तो उसको करण की फ्रिक्वेंसी मिलेगी, उसको अर्जुन की फ्रिक्वेंसी मिलेगी।
आप समझ रहे हैं? तो हर चीज़ की फ्रिक्वेंसी होती है, आपके नेम की, आपके मोबाइल की, यहाँ तक कि आप किनके साथ उठते हैं बैठते हैं उन नंबर के संभालो।
हम्म। हम्म।
मेरा फ्रेंड पाँच नंबर का है और मेरा एक फ्रेंड हो चार नंबर का है, दोनों के सोचने का तरीका, बोलने का तरीका बिल्कुल अलग होगा, तो उसी एनर्जी को तो मैं एक्सेप्ट करूँगा।
क्या बात है। अच्छा, सो क्या हायरिंग के वक्त बिजनेस में आ, अगर कोई न्यूमरोलॉजिस्ट से हेल्प लेता है तो क्या उसकी हायरिंग, फायरिंग और कंपनी बनाने में भी मदद मिल सकता है?
हम्म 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 हम्म। सर बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये मेरे पास एग्जांपल एक आए थे, अच्छा बिजनेस रन कर रहे हैं, उन्होंने मुझे बताया भी था, चीज़ें सब चल रही थी, लेकिन कुछ कहते हैं ना, कुछ पर्सन ऐसे आ जाते हैं जो थोड़ा सा डिस्टर्ब कर देते हैं कंपनी को, तो बहुत मैटर करता है।
हम्म हम्म।
अगर आपका आपकी डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग, मतलब आपके नंबर के अकॉर्डिंग आपका कोई कंपनी में एम्प्लॉय आ गया, एंटी नंबर पे आ गया, तो आपके उसके थॉट प्रोसेस नहीं मिलेंगे।
हम्म। हम्म।
हो सकता है वो पर्सन बहुत अच्छा कर रहा हो आपकी कंपनी में, बट जब बात आती है माइंडसेट की, हो सकता है आपकी मैच ना करे, क्योंकि उसके नंबर डिफरेंट है, आपके एंटी नंबर पे है। तो मैं ये ज़रूर बोलता, अगर आप हायरिंग कर रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट आप numerology को यूज करके अपने टीम को, अपने कंपनी में उस उन नंबर को लेके आओ जो आपके कंपनी को सपोर्ट करें, क्योंकि उसकी फ्रिक्वेंसीज भी आपकी कंपनी को मिलेगी।
तो अब ये कंपनी के लिए क्या कोई सॉफ्टवेयर या कोई फॉर्मूला है जो कि एचआर या फाउंडर खुद सीखे और हायरिंग के दौरान ले, या ये किसी कंसल्टेंट को हायर करना चाहिए इनको?
हम्म हम्म। देखिए अभी तक तो आइडिया नहीं है कि ऐसा कोई सॉफ्टवेयर बना है, एंड हो सकता है जल्दी आए, बट यस आपको numerology से ये कंसल्ट करना चाहिए जब भी आप हायरिंग करें, कोई इंटरव्यू करें। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट और बोलूँ चा, बोलना चाहूँगा, अब ये डिपेंड करता है आप हायरिंग किस पर्पज़ से कर रहे हो। मैं भी एड ऑन करना चाहूँगा, मान लो कोई बंदा है वो सेल्स में आना चाहता है, सेल्स की जॉब है, और उसके अगर डेट ऑफ बर्थ में चार नंबर नहीं है, पाँच नंबर नहीं है, तो उसको सेल्स में प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि ये दोनों नंबर कम्युनिकेशन का नंबर है और ये दोनों सेल्स के लिए इंपॉर्टेंट है, समझना।
हम्म।
अगर मान लो कोई बंदा अकाउंट्स में आप ले रहे हैं और उसके डेट ऑफ बर्थ में फाइव नंबर मिसिंग है और एट नंबर मिसिंग है, ये दो नंबर, दोनों नंबर अकाउंट को दिखाता है, फाइनेंस को दिखाता है, जो नंबर उसके लाइफ में है ही नहीं, उस चीज़ को बैलेंस उतना अच्छे से नहीं कर पाएगा जितना अच्छा फाइव नंबर और एट नंबर कर पाएगा।
क्या बात है।
तो इन चीज़ों को भी हमें देखना चाहिए।
सो हायरिंग में भी ठीक है।
यस,
सो हायरिंग में हो गया, बिजनेस में भी चीज़ें होती हैं।
राइट।
अब मान लीजिए कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी शादी ही नहीं हो रही है और समझ में नहीं आ रहा है, उनकी शादी करवा सकते हैं?
हम्म। बिल्कुल, मैंने अभी आपको आपके podcast में बताया कि सिक्स नंबर दिखाता है मैरिज को।
<laughs> अच्छा ठीक है। हाँ। क्या बात है, हाँ।
आपके देखिए, आपके जो इवेंट्स हैं ना, वो रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, महादशा देखा जाता है, अंतर्दशा, पर्सनल ईयर बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
ये महादशा अंतरदशा क्या है, बड़ा सुना है हमने बचपन में।
एक्चुअली महादशा क्या होता है, हर नौ दशाएँ होती हैं, जैसे हमारे नाइन प्लैनेट्स, हर प्लैनेट्स की अपनी दशाएँ होती हैं। सूर्य की महादशा, चंद्रमा की महादशा, जैसे और जो प्लेनेट जितने, जैसे सूर्य एक नंबर है तो वो एक साल रहेगी, चंद्रमा दो नंबर को तो दो साल रहेगी। आप समझ रहे हैं, हम numerology में इस तरीके से महादशा को निकालते हैं, राइट।
क्या बात है।
तो इनका इम्पैक्ट आपके लाइफ में पड़ता है।
हम्म हम्म।
जैसी महादशा रहेगा, जैसे कहते हैं ना, अगर आपकी शुक्र की महादशा चल रही है, शनि की महादशा चल रही है, तो मैरिज के चांसेस बढ़ जाते हैं। हो सकता है ये साल आपकी शादी हो जाएगी, या हम उनको लाइफ में वो रेमेडीज़ बताते हैं सो that उस रेमेडीज़ को करके वो अपनी जो प्रॉब्लम्स है, शायद वो रिलेशनशिप को हो, मैरिज को लेके हो, या किसी भी चीज़ को लेके हो, हम उसको वो नंबर्स उनकी लाइफ में एक्टिवेट करके देते हैं।
समझ गया। हम्म हम्म हम्म। ग्रेट। यानी कि मिला जुला के आपके लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम है तो एक बार आप किसी न्यूमरोलॉजिस्ट से मिलिए, या आपका कोई नंबर वेबसाइट होगा तो मैं दे दूंगा, आपसे वो मिले।
हम्म हम्म राइट,
और फ़ोन पे कंसल्टिंग हो जाता है पूरा।
हाँ बिल्कुल।
चलिए, सो फ़ोन पे वो कंसल्टिंग करके अपने प्रॉब्लम को थोड़ा ड्रिल करें, सॉल्यूशन ढूंढे, और मुझे लगता है लाइफ थोड़ी सी और स्मूथ होगी।
बिल्कुल, राइट। राइट राइट
अ, कोई सवाल आप जो लेके बताना चाहते हैं, जो ये podcast हमने नहीं पूछा है, तो मतलब मैं तो बहुत इंजॉय कर रहा हूँ podcast, बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है।
हम्म राइट राइट हम्म हम्म
सो कोई सवाल आप ऐड करना चाहते हो जो ज़रूरी हो और मैंने पूछा ना हो?
आ, आ, बिल्कुल। देखिए, जैसे मैं आपको बता देता हूँ, लाइफ में ना तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
मैं बोलना चाहूँगा, हमारी लाइफ में दो नंबर ऐसे हैं, एक होता है choice number.
Okay.
Choice number वो नंबर्स होते हैं जो हम डिसाइड करते हैं, हमें ये नंबर चाहिए।
हम्म।
जैसे हमारा हमारा गाड़ी का नंबर, हमारा mobile number, राइट, हमारा घर का नंबर, हम यहाँ तक कि हमारा नेम, हम भी नेम डिसाइड कर सकते हैं, बट एक ऐसा नंबर है जो आप डिसाइड नहीं करते, नॉन चॉइस, जैसे your date of birth आप डिसाइड नहीं करते, आपका रोल नंबर आप डिसाइड नहीं करते।
हम्म। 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 हम्म हम्म। हम्म। अच्छा, रोल नंबर भी गेम है।
क्यों? रोल नंबर आपका नंबर है ना, आपका रोल नंबर स्कूल में एक रोल नंबर होगा, क्या नंबर था?
अच्छा, जो भी नंबर उस पर गेम है एक।
हाँ, हर नंबर का गेम है। आपका आधार कार्ड नंबर, आपका अकाउंट नंबर, ठीक है,
अच्छा, bank account number, Aadhaar card number, सब।
बिल्कुल, पैन कार्ड नंबर, ये सब नंबर्स हैं। हर चीज़ का इम्पैक्ट आपके लाइफ में है सर, यही मैं आपको कहना चाह रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है नंबर्स। तो मैंने क्या बोला, दो नंबर्स ऐसे हैं, एक होता है चॉइस, एक होता है नॉन चॉइस। नॉन चॉइस में हम रखते हैं जैसे कोर नंबर, जो आपका डेट ऑफ बर्थ है, जो आप डिसाइड नहीं करते, यूनिवर्स आपको देता है। और ये यूनिवर्स जो डेट देता है वो आपके कर्मास को देखते हुए देता है।
हम्म।
जैसे आप मैं बता देता हूँ आपके podcast में, जैसे आपने सुना होगा कार्मिक नंबर है ना, चार कार्मिक नंबर है, तेरह नंबर, चौदह नंबर, सोलह और उन्नीस, ये चार कार्मिक नंबर आपके पास्ट से आए हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तेरह नंबर किनको मिलता है कार्मिक नंबर, जिसका टोटल चार होता है, जिन्होंने पिछले जन्म में अपने टाइम को अच्छे से यूज़ नहीं किया, मिस यूज़ किया, उनको तेरह नंबर।
अच्छा।
इस जन्म में उनके पास इतना टाइम ही नहीं रहेगा, इतना काम करवाएंगे।
बाप रे।
हाँ,
मतलब पास से भी चीज़ें हमारी कनेक्ट हैं।
कर्मास, आपके कर्मास। चौदह नंबर आपको दिखाता है पास्ट टाइम में आपको फ्रीडम दी गई थी, उस फ्रीडम का आपने मिस यूज किया, इस जन्म में आपको फ्रीडम नहीं है।
हाँ। हम्म।
चौदह नंबर वालों को देख लेना जो सुन रहे हैं podcast।
और पाँच वाला किसको मिलता है?
हाँ नहीं नहीं, चार कार्मिक नंबर है, तेरह, चौदह, सोलह, उन्नीस।
चार कार्मिक नंबर, ठीक। हाँ। और ये कैलकुल किस कैलकुलेशन के बाद निकलते हैं?
ये डेट ऑफ बर्थ ही होती है आपकी।
डेट ऑफ बर्थ ही होता।
मैं बता दूँ, मान लीजिए आपका डेट ऑफ तेरह तारीख को हुआ तो ये आपका कार्मिक नंबर है।
हाँ।
आपका जन्म अगर चौदह तारीख को हुआ तो ये कार्मिक नंबर है।
अच्छा। हम्म।
आपका डेट ऑफ बर्थ अगर सोलह है, कार्मिक नंबर है। अगर आपका डेट ऑफ बर्थ उन्नीस है तो कार्मिक नंबर है। ये तो Mulank हो गया, ये Mulank है।
हाँ।
कभी कभी हम अगर हम डेट ऑफ बर्थ को टोटल भी करते हैं तो भाग्यांक में भी कार्मिक नंबर आ सकते हैं।
सोलह वालों क्या पास्ट है?
सोलह वालों का पास्ट ये दिया दिखाया जाता है कि लास्ट टाइम में उनको फ्रीडम दिया गया था रिलेशनशिप में, रिलेशनशिप का फ्रीडम दिया गया था, बट उन्होंने उसका मिसयूज़ किया।
हाँ।
हो सकता है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर रखा हो, या हो सकता है अपने उन्होंने कमिटमेंट किसी लड़की से की, किसी भी पार्टनर के साथ की, बट उसको वो कहीं ना कहीं चीट करके दूसरे के साथ चले गए। तो इस जन्म में उसको उसको सही करना है, उसको बैलेंस करना है।
वाह।
उन्नीस नंबर दिखाता है पावर को। लास्ट टाइम में आपको इतनी पावर थी लेकिन आपने उसका मिसयूज़ किया, गलत तरीकों से यूज़ किया। तो इस जन्म में भी उन्नीस वालों को पावर मिलेगी। उन्नीस नंबर बहुत पावरफुल नंबर है, वन ओ नाइन, बट इस जन्म में आपको उसको अच्छे से यूज़ करना है। अगर आपने यूज़ नहीं किया तो आपके अगले जन्म में फिर वो कर्माज आपके साथ आएंगे, तो कर्माज तो आपके साथ रहेंगे। तो ये कार्मिक नंबर है जिनको बोलते हैं डेप्थ नंबर।
शानदार शानदार।
पिछले जन्म का डेप्थ इस जन्म में आपको पूरा करना है।
हम्म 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 हम्म। सो अब जो डेट ऑफ बर्थ है कि अब क्या बेबी लोग ना प्लान करते हैं, सिजेरियन कर रहे हैं, तो अब तो यूनिवर्स डिसाइड नहीं कर रहा, अब तो इंसान डिसाइड कर रहा है, तो फिर कैसे होगा?
हाँ, राइट, हाँ हाँ। देखिए, मैं तो ये कहना चाहूँगा ये यूनिवर्स के खिलाफ नहीं जाना चाहिए, बट नो डाउट कुछ लोग प्लान कर रहे हैं, जैसे अभी अंबानी जी की फैमिली में देखिए उनके बेटों का जन्म हुआ है, बट वो जो डेट होता है वो ऐसा नहीं होता।
हम्म।
उसमें क्या होता है, डॉक्टर एक डेट दे देते हैं आसपास, उसके आसपास ऑलरेडी अगर वो प्लान करते हैं सिजेरियन तो करवा सकते हैं, क्योंकि उनको पता है वो पूरी लाइफ वो नंबर रूल करने वाला है, वही नंबर रूल करने वाला है।
समझ गया, हाँ। हम्म।
बट मैं फिर यही लाइन बोलना चाहूँगा लोगों से podcast में, ये यूनिवर्स कहाँ, इसमें अगर हम छेड़खानी करते हैं तो कहीं ना कहीं हम अपने ही साथ थोड़ा सा खिलवाड़ कर रहे हैं, अपने साथ प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। बट यस, अगर आप चाहते हैं तो अगर डॉक्टर ने ये बोला है कि आपका बेबी सिजेरियन ही होगा, सो दैट आप उसमें जा सकते हैं। बट अगर ऐसा नहीं है तो डेफिनेटली यूनिवर्स जो देगा अच्छा ही देगा।
ग्रेट सर, समझ गया।
गॉड हमेशा अच्छा ही करता है आपके साथ।
सो, बहुत अच्छा रहा सर, और बहुत कुछ समझने को मिला।
Thank you sir. Right,
numbers मैटर करते हैं और सब नंबर मैटर करते हैं। अल्फ़ाबेट्स के अपनी फ्रिक्वेंसीज़ हैं, अपने numbers हैं, सबका अपना अस्तित्व है, ये बड़ा मैटर करता है।
राइट,
अब हायरिंग में भी इन सब चीज़ों को मैं ध्यान दूंगा और मैं कोशिश करूंगा जितने भी लोग podcast देख रहे हैं वो अपने प्रॉब्लम को लिखें।
बिल्कुल,
अगर जितनी प्रॉब्लम वो इन कमेंट में लिखते हैं कि मेरी ये प्रॉब्लम है, क्या सोल्यूशन है, तो हम पार्ट टू भी लेके आएंगे, ठीक है।
राइट, बिल्कुल, राइट,
और हो सकता है हम जूम पे भी आ जाएं आपके लिए, कुछ लोग लाइव हम क्यों नहीं कर दें, आपके कमेंट बताएंगे, ठीक है।
राइट,
बाकी आप से अब इजाज़त लेंगे।
बहुत अच्छा रहा और thank you sir again so much.
Thank you so much Chandan sir,
और मिलते किसी और podcast में with validated and productive content के साथ। तब के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you, thank you so much.
thank you.